देखिए डोर्मेट बनाने के लिए मैंने आठ नमबर की निडल का मैने इसमें यूज किया है और ये देखिए ये दो पुरानी चुनिया है मेरे पास चुनियों से आज मैं बताऊंगे आपको कि हम ये डोर्मेट कैसे बनाएंगे तो फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल डिजाइन है बनाने में बहुत ही आसान है तो देखिए सबसे पहले हम इसमें फंदे डालेंगे फंदे में बिलकुल सिंपल तरीके के फंदे बताऊंगे बिगनर्स भी आसानी से डाल सकते हैं ये देखिए और चुन्नी कितनी चोड़ी चोड़ी आप पटियां बना लीजिए चुन् दालने आते हुआ आप अपने हिसाब से डाले यह देखें ऐसे टाइट कर लीजिए और इस तरीके से हम इसमें फंदे डाल लेंगे देखें दो कि तीन कि चार कि पांच कि छे कि साथ कि आठ कि नौ कि दस कि ग्यारे कि बारह इसी तरीके से फन्दे से फंदे डाल लेती हूँ उसके बाद अपना बनाना स्टार्ट करेंगे यह देखें इसमें डाल लिए है आपको सब्धश सब्सक्राइब बनानाry 3 वाम इसको बनाना प्ने 2 जास कि ऐसं सबस्द पकिगा 37 पूरी रोम हम ऐसे ही उल्टा बनाते हुए हम इसे कंप्लीट करेंगे इस देखिए जिससे हमने फंदें डालने थे वह हमारा सारा ही पट्टी अंदर चली गई है पूरी रोहम ऐसे ही बनाएंगे आप इसे सीधा सीधा भी बना सकते हो अगर उल्टा बनाने में कोई प्रोब्लम है यह दोनों साइड से हमने फिर इसको सीधा सीधा बनाना है यह देखिए फ्रेंड्स जब आपको इसमें जॉइंट लगाओगे तो कैसे लगाओगे वो मैं आपको बता दूए मेरे पास चुन्नी है चुन्नी की थोड़ी सी छोटी पटियां बनती है यह देखिए साड़ी की आप बनाओगे तो लंबी लंबी पटियां बनेंगी ऐसे दूसरी पटियां अंदर रखे और ऐसे रोल कर देजिए इसमें हमारा जॉइंट पहुत ही इसली लग जाएगा यह देखिए और किनारे वाले को हम ऐसे इसको हम हमेशा सीधा बनाएंगे यह देखिए पलट लेंगे इस साइड से हम इसको बिना बना ऐसे ही उतार लेंगे एक साइड से बनाएंगे एक साइड से ऐसे ही उतारेंगे तो बहुत ही सुन्दर सी एक चेंज सी बनती जाएगी और यह हमारी सीधी साइड बनेगी इस साइड से भी हम इसको ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाएंगे इस देखे किनारे के फंदे को पट्टी को पीछे करके इसको हम फिर से हम इसको सीधा बनाएंगे दोनों साइड से यह देखिए जब हम फ्रेंड्स दो रो बनाते हैं तो हमारी यह एक लाइन बनती है एक बार फिर से देखिए इस साइड से हम इस फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे और फिर से हम ऐसे उल्टा उल्टा बनाएगे इसी तरीके से हमने इसको उपर तक बनाते जाना है इसमें फेंट्स दोनो साइड से सी दिवल्टी साइड से गिने तो 40 रो और अगर आपको ये दो लाइन जब हम दो रो बनाते हैं ये एक हमारी लाइन बनती है ये लाइन गिनोंगे तो ये 20 लाइन इतना मैं इसको बना के कंप्लीट करूँगी फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी इंक बार फिर से देखे किनारे का फंदा हमने कैसे लेना है इसी तरीके से आपको बनाते जाना पट्टी को पीछे करेंगे और इसको हम सीधा बना देंगे और इस साइड से हम इसको ऐसे ही बिना बना उतार लेंगे तो फ्रेंट्स इसी तरीके से मैं इसमें ये 20 लाइन बना लेती हूँ उसके बाद फिर मैं आपको उपर का बताऊँगी ये देखिए इतना बनके हमारा complete हो गया है देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सतरा, ठारे, उन्हीं, बीस बीस लाइन मैंने बना ली है और ये देखिए दोनों साइड से एक जैसा है लेकिन ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है और ये हमारी उल्टी साइड है तो यहाँ से मैं इसमें एक कलर अब और लगाऊंगी ध्यान से देखिए एक कलर हम इसमें और लगा देंगे इस पट्वी को हम काट देंगे इसको आप इसके अंदर भी आप ऐसे इसको रोल कर सकते हो और आप इसको अंदर नीचे भी दबा सकते हो ऐसे भी कर सकते हो और आप इसे ऐसे भी बना सकते हो टाइट कर दीजिए और ऐसे अंदर दबा देजिए और इसको हम ऐसे रोल कर लेगे इसको हम थोड़ा थोड़ा अंदर ऐसे ही दबा देंगे यह हमारा पक्का हो जाएगा और आप इसको पट्टी को अंदर भी ले के इसमें रोल करके वैसे भी बना सकते हो यह देखिए सारे हिफन दे हम अब दूसरे कलर से बना लेंगे यह देख पूरी पट्टी हमने अंदर इसमें सेट कर दी आप इसको एक कलर से भी बना सकते हो और आप इसमें अलग-अलग कलर भी लगा सकते हो इस साइड से हम इसको ऐसे ही बनाएंगे क्योंकि हमने इसमें कलर चेंज किया है यह देखिए अब फ्रेंड्स क्या करेंगे अब हम दोनों साइड से एक एक फंदा इसमें गटाएंगे जो हम उपर का फ्लावर बनाएंगे दो काई कर दिया द्यान से देखिए बहुत सिंपल डिजाइन है और बहुत ही इसकी अच्छी लुकाएगी बनने के बाद और बहुत ही सिंपल है बिगनर्स तो इसको आसानी से बना लेंगे कोई भी आपके पास चुननी हो कपड़े की पट्टी हो मल्टी कलर में हो या प्लेन हो तो उसी से आप यह डिजाइन बना सकते हो यह देखिए एक फंदा हमने उस साइड गटाया था अब हम एक फंदा हम इस साइड गटा देंगे इस साइड से गटा यह या दूसरी यह देखिए लेकिन आपने बराबर फंदे गटाने हैं अब हम इस साइड से ऐसे फंदे गटाएंगे या आप एक इरो में इस साइड से और इस साइड से दोनों साइड से गटाएं लेकिन आप इसमें बराबर फंदे गटाएंगा उस साइड गटाएंगे तो इस साइड यह नहीं कि एक साइड गटा दिए और एक साइड रह गए तो हमारी शेप खराब हो जाएगी तो फ्रेंड्स मैं इसी तरीके से इसमें दोनों साइड एक-एक फंदा गटाते हुए उपर तक बनाऊंगे एक बार तूसरी साइड से और दिखाऊंगे आपको देखें इसको हम ऐसे सीधा बना देंगे इस साइड से हमने अपने किनारे की फिनिशिंग देनी है इस साइड से हम इसमें दो काई फिर से कर देंगे तो मैं इसी तरीके से-फ्रेंड्स देखें हमारे फंदे गटने लग गए हैं दोनों साइड से तो मैं इसे घटा लेती हूँ फिर मैं आपको उपर का बताओं देखिए दोनों साइड से घटाते हुए मैं उपर तक आ गई हूँ यह देखिए आप देखिए इसी साइड से इसी तरीके से दुनों साइड से मैंने फंदेश में घटाए है ये देखिए फिर से मैं दो का एक कर दूँगे इसको मैं पट्टी पीछे करके सीधा बनाऊंगे ये किनारे का है तो देखे ऐसे हमारे किनारे की लोका आएगी आप, देख़ें, लास्ट में मैं दो का एक करतो, और यह पट्टी मेरी चोटी हो गई है तो इसको मैं इसके अंदर से मिकाल के इसको पका करतूंघें यह देखें और इसको मैं यहां से ऐसे पका करके काट दूंगे तो देखिए एक साइड से मेरा एक कम्प्लीट बन गया है अब इस साइड से भी हम इसी तरीके से बनाएंगे तो देखिए यहां से फंदे उठाएंगे हम यहां से हम इसमें फंदे उठाएंगे कि ध्यान से देखिए ऐसे हम एक फंदाइस में से निकाल लेंगे और इसी को भी इसके अंदर रोल कर लेंगे यह देखिए एक कि दो कि आप दूसरी नीडल की भी हेल्प आप ले सकते हो कि यह बिल्कुल चेन है जो हमारी इसमें सही हमने ऐसे फंदा निकालना है यह देखिए बहुत ही आराम से एजली हमारा फंदा इसमें से निकल जाएगा कि देखिए इस तरीके से और दूसरी नीडल से आप अगर लेओ तो दूसरी से भी आप ऐसे इसमें ऐसे आप इसमें बना के और यह देखिए आप ऐसे इसमें फंदा बना सकते हो इससे आप ऐसे उठाए और इससे आप ऐसे बना दीजिए यह देखिए इससे भी हम भोती इसली ऐसे और इससे बना लेजिए यह देखिए एक नीडल से उठाए और इससे आप ऐसे आप ऐसे बना दीजिए यह देखिए तो मैं आपको बताऊंगी आगे हमें क्या करना है ये देखिए ऐसे हम इसमें फंदे उठा लेंगे ये देखिए इस साइड से मैंने इसमें फंदे उठा लिये हैं देखिए एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो और दस दस फंदे उठाने के बाद देखिए ये रो आपने बेसिक रोव है आराम से ऐसे बनाना है बनाएंगे हम उल्टा उल्टा है तो सारे इफंदे में इसी तरीके से बना के इस रोव को मैं कम्प्लीट करूंगे यह देखे पूरी रोव हमने बना ली है अब फिर से हम दो का एक करेंगे यह देखे एक फंदा हमने यहां पर गटा दिया और पूरी रोव हम ऐसे ही उल्टे उल्टे बनाएंगे एक एक फंदा जैसे हमने पहले वाला फ्लावर बनाया है इसी तरीक्षे से हम इसमिं बनाएंगे न पर मैं आपको श्टार्ट करके देधू या तो आप इस साइड से गटाईे या दूसरी साइड से गटा लिजिए यह देखिए हम इस साइड से भी एक बार इस साइड से गटा लिया और एक बार इस साइड से याद रखिए आप इसी तरीके से आपने गटाने हैं यह नहीं कि इस साइड से भी गटा दिया और इस साइड से भी आप गटा दोगे इस चीज का आप द्यान रखिए और इसी तर तोनों साइड के फ्लावर भी बना लेती हूँ फिर मैं आपको इसकी लूक बताऊँगी, दिखाऊँगी कि इसके लूक कैसी आए है, ये देखिए Я सारे फ्लावर हमारे कम्पलेट हो गई हैए, ये लास्ट वाला है एक बार मैं आपको यह दिखा दूं यह देखिए इसी तरीके से सारे फ्लावर का हमारा एंड हुआ है यह लास्ट में मैं दो का एक कर दूँगे और इसको भी हम इसमें से पक्का करके और काट देगे यह देखिए फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर इसकी लुक आई है और यह देखिए चकोर शेप में बनके कम्पलीट हुआ है आप यह चारों फ्लावर अलग अलग कलर से भी बना सकते हो और एक कलर से भी बना सकते हो तो friends ये डिजाइन आपको कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताइए पसंद आया हो तो please इसे like कर लीजिए चैनल पे नए हो तो subscribe कर लीजिए bell icon को press कर दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं friends नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ थेंक यू